ये Needle Lace को मैं हाफ पाइप बीड से बनाऊंगी। इससे पहले मैंने 1 पाइप बीड से बनाया है बेसिक स्टिच, वो आप रेफ़र कर सकते हैं। और एंकर पर्ल कॉटन thread लूँगी। सबसे पहले ऐसी needle सिलेक्ट करें जिसमें से बीड इजीली पास हो। मैंने not tie कर दिया है। एज है जो, इस पर हमें यहाँ पर thread अटैच करना है पीछे से नॉट को हाइड करते हुए, और सेम सेम जगह पर यहाँ पर इस तरह से मैंने इसकी needle इंसर्ट की और एक चेन स्टिच लगा दी ताकि मेरी जो नॉट है टाइट हो जाए और thread सिक्योर हो जाए इस तरह से। अब सिंगल स्टिच बनाएंगे छोटा सा, राइट साइड में इस तरह से thread रखना है हमें। अब ये जो स्पेस क्रिएट हुई है इसमें needle को इंसर्ट करते हुए इस तरह से 2 टर्न्स लगाने हैं needle पे और बुलियन स्टिच बनाना है और ये स्ट्रेट रखना है इसे thread को। बीट को स्टार्टिंग पॉइंट पे इस तरह से रखना है, एंड पे नहीं लेकर जाना है। और फिर ये जो गैप है यहाँ पर पिकॉट के नीचे, यहाँ पर needle को इंसर्ट करते हुए इस तरह से चेन स्टिच इसके ऊपर बनाना है। इस तरह से सिंगल बीड जो 1 बीड है वो अटैच हो गई। अब इसी तरफ मैंने thread को रखा है, इसे अटैच करेंगे थोड़े से डिस्टेंस पे। अब ये जो गैप जो बना है, ये जो स्टिच बनी है, इसमें needle को इंसर्ट करते हुए 2 टाइम रैप लेते हुए इस तरह से बुलियन स्टिच बनाएंगे। अब ये जो टॉप पे जो पिकॉट है यहाँ पर needle को इंसर्ट करेंगे और इसे मिलाते हुए 2 टाइम इस तरह से रैप करते हुए इसके अराउंड में needle के ये thread को यहाँ पर लेकर आएंगे टॉप पर। अब हमने 1 बीड ऐड किए थे, अब हमें 2 बीड ऐड करनी है, 2 beads. तो 1 1 करके ऐड करेंगे। तो मैंने 1 बीड इस तरह से needle में डाल दी, ये स्टार्टिंग पॉइंट पे रखा इसे, और सेम रिपीट करेंगे इस तरह से रखते हुए thread को। ये जो पिकॉट है इसके नीचे जो गैप है यहाँ पर रखते हुए एक चेन स्टिच लेके और इसे इसके ऊपर लेकर आ जाएंगे।
इस तरह से thread को needle से होल्ड कर सकते हैं, इसे टाइट करेंगे। अब सेकेंड बीड ऐड करेंगे इस तरह से और इसे स्टार्टिंग पॉइंट पे ही रखेंगे। अब ये देख सकते हैं जो नीचे यहाँ पर जो गैप है लास्ट, इसमें इस तरह से needle को इंसर्ट करेंगे और thread को इस साइड ही रखेंगे और यहाँ पर इसे ये बीड को अटैच कर देंगे इस तरह से। ये इसे इसके ऊपर लेकर आएंगे इस तरह से। थर्ड बीड भी इसमें अटैच हो गई है। अब इसे फैब्रिक में सेम डिस्टेंस मेंटेन करते हुए यहाँ पर इसे अटैच कर देंगे। तो इस तरह से 3 3 beads लगाते हुए ये डिज़ाइन बनाएंगे। अब मैं सेम रिपीट कर रही हूँ। तो इस तरह से रिपीट करते हुए डिज़ाइन कंप्लीट करें।